गर्मियों का मौसम आ चुका है और ऐसे में पूरे प्रदेश में जल का संकट और बिजली कटौती का संकट हर वर्ष की तरह इस बार भी है। और ऐसे में सबसे ज़्यादा जो परेशान इस इस टाइम पर नज़र आ रहे हैं वो Harish Rawat जी नज़र आ रहे हैं। हमने भी पहले भी देखा है कि Harish Rawat जी लगातार प्रदेश में चल रही समस्याओं को लेकर अपने सोशल मीडिया पर पोस्ट करते रहते हैं या जगह जगह पर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते रहते हैं इन्हीं समस्याओं को लेकर। और जैसे कि अभी आ, आ, बिजली की कटौती शुरू हो गई है, पावर कट लग रहे हैं, बहुत बहुत टाइम तक पावर कट लग रहे हैं और गर्मियों में पानी की समस्या का भी सामना करना पड़ता है। तो ऐसे में Harish Rawat जी ने एक पोस्ट अपने सोशल मीडिया पर किया इन्हीं समस्याओं को लेकर। उन्होंने क्या कहा वो भी आपको बताते हैं। और उन्होंने जो बिजली की कटौती को लेकर और जो पानी की समस्याओं को लेकर बिजली और पानी को बचाने के लिए कुछ उपाय भी सुझाए हैं वो भी आपको बता देते हैं कि उन्होंने अपने सोशल मीडिया के पोस्ट पर क्या लिखा है। Harish Rawat जी लिखते हैं, राज्य आसन विद्युत संकट में है, अघोषित कटौतियां होने लगी हैं, बिजली के रेट दर रेट बढ़ने के बावजूद भी उपलब्धता की स्थिति सुधर नहीं रही है। विद्युत वितरण यूटिलिटी अपनी असमर्थता, जिसको वो लाइन लॉस कहते हैं, चोरी रोकने में विफलता, मिसमैनेजमेंट का भार सामान्य उपभोक्ता पर डाल देते हैं। मेरा एक आग्रह है कि यदि हम चार सौ यूनिट बिजली खर्च करते हैं तो हम प्रण करें कि हम प्रतिदिन इसमें से पचास यूनिट बिजली बचाएंगे, जो सामान्य कदम उठाकर बचाए जा सकते हैं, जैसे ए सी को कुछ ही समय के लिए चलाना, बाहर निकलने पर पंखे, लाइट को बंद कर देना सामान्य से कदम है। इसी तरीके से आसन जल संकट से भी बचने के लिए हमको अभी से कैसे पानी कम खर्च करें इसके लिए कदम उठाने पड़ेंगे। हम अपने मेहमान को ग्लास भर के पानी देते हैं, हम यदि जाड़ों में आधा ग्लास और गर्मियों में पौने ग्लास पानी दें तो बहुत जो पानी ग्लास में छूट जाता है उसको बचाया जा सकता है। उसी प्रकार से हर पानी के उपयोग की हमको कुछ ना कुछ ऐसी विधि निकालनी पड़ेगी ताकि कम से कम पानी इस्तेमाल हो। जैसे वॉशिंग मशीन को बार बार चलाने के बजाय हम उसका उपयोग सीमित करें, बड़ा परिवार भी है तो सीमित उपयोग करें, वही कपड़े धोएं जो वास्तविक अर्थों में दूसरी बार उपयोग के लायक नहीं रह गए हैं। तो बिजली और पानी बचाना हमको अपना राजकीय दायित्व मानकर निष्ठा से पूरा करना चाहिए और उसके लिए अपनी आदतों में थोड़ा थोड़ा परिवर्तन लाना पड़ेगा। मैंने अपनी आदतों में परिवर्तन लाना प्रारंभ कर दिया है और अपने घर में भी इन सुधारों को मैं अमल में ला रहा हूँ। तो ये आप सोशल मीडिया पर Harish Rawat जी ये पोस्ट करते हैं और बताते हैं कि जैसे बिजली की कटौती शुरू हो गई है तो कैसे हम बिजली को बचा सकते हैं। हम कमरे से बाहर जा रहे हैं तो लाइट और पंखा बंद करके जाएं, ए सी का यूज़ कम से कम करें और अगर कोई मेहमान हमारे घर में आ रहा है तो हम उसे आधा ग्लास पानी या पौने ग्लास पानी दें। ऐसा Harish Rawat जी का कहना है, मेरा ऐसा कहना नहीं है। हालांकि गर्मियों में बहुत ज़्यादा प्यास लगती है तो जो मेहमान आते हैं वो एक से दो गिलास तक पानी आराम से पी जाते हैं, लेकिन फिर भी Harish Rawat जी का कहना है कि आधा या पौना गिलास उसने पानी दें। तो आ, उनकी अपनी राय है इस बारे में। और ये भी कह रहे हैं कि वॉशिंग मशीन का हम कम से कम यूज़ करें, जो कपड़े दूसरी बार पहनने के लायक नहीं होते हैं सिर्फ उन्हीं को हम धोएं। तो ये सब जो सुझाव दिए Harish Rawat जी ने कि बिजली और पानी के संकट को हम कैसे दूर कर सकते हैं। हालांकि ये पोस्ट उनका एक दिन पहले का है, तो आज भी Harish Rawat जी ने इसी आ, आ, संकट को लेकर एक पोस्ट और किया है। उन्होंने इस बारे में क्या कहा है आज के पोस्ट में, वो भी आपको बताते हैं। Harish Rawat जी लिखते हैं, कल मैंने आसन विद्युत व जल संकट और बिजली एवं पानी बचाने के उपाय को अपनाने की सलाह अपने भाई बहनों तक पहुंचाने का प्रयास किया। भाजपा की Troll ब्रिगेड को मेरा सुझाव या मेरा अनुरोध पच नहीं पाया। मैं उनको स्मरण करा दूं कि मेरे कार्यकाल में चौबीस घंटा बिजली मिलती थी और देश में सबसे सस्ती बिजली मिलती थी। आज राज्य के लोगों को लगभग पौने दो गुना दाम बिजली के अदा करने पड़ रहे हैं। जल संकट हमने कहीं उत्पन्न होने ही नहीं दिया। रहा सवाल बिजली बचाओ पानी बचाओ के मेरे अनुरोध का, मैं उस पर अभी भी कायम हूँ। सरकार किसी की हो मगर बिजली बचाने और पानी बचाने की आदत हमको डालनी पड़ेगी और मानवता के लिए डालनी पड़ेगी। तो आ, आज जो Harish Rawat जी ने ये पोस्ट किया है तो लिखते हैं कि बीजेपी के कुछ Troll ट्रोलर थे जिन्होंने आ, एक अभी Harish Rawat के कल के पोस्ट को लेकर उनको Troll किया कि जो ये उपाय Harish Rawat जी बता रहे हैं, तो मतलब सीधा निशाना इस बार Harish Rawat जी हमेशा की तरह बीजेपी पर साध रहे हैं। लेकिन फिर भी वो ये बोल रहे हैं कि इन सुझावों पर मैं कायम हूं और कायम रहूंगा। तो Harish Rawat जी यहाँ पर क्या ये भी बता रहे हैं कि जब उनकी सरकार थी तो चौबीस घंटे बिजली वहाँ पर मिलती थी, पूरे प्रदेश में चौबीस घंटे की बिजली रहती थी और पानी की समस्या उनकी सरकार ने कभी होने ही नहीं दी। और अब ऐसा भी बोल रहे हैं कि पौने दो गुना ज़्यादा बिजली के रेट कर दिए गए हैं बीजेपी की सरकार में। तो ये सब आरोप हमेशा की तरह Harish Rawat जी बीजेपी पे लगा रहे हैं। आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला चलता रहता है। बीजेपी कांग्रेस पे लगाती है, कांग्रेस बीजेपी पे लगाती है और अन्य पार्टियां भी लगाती रहती हैं। तो फिलहाल जो था कि Harish Rawat जी ये बोलना चाह रहे हैं कि गर्मियां आ गई हैं, बिजली बचाइए, पानी बचाइए। हालांकि ऐसा भी हो सकता है क्या बीजेपी की सरकार इस पूरे प्रकरण पर बिजली और पानी की समस्या पर कोई ध्यान नहीं दे रही है कि तो Harish Rawat जी को बार बार उनको याद दिलाना पड़ रहा है कि प्रदेश में बिजली और पानी की समस्या है, आप ध्यान दीजिए। और साथ ही आम जनता से भी Harish Rawat जी की अपील है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने घरों में बिजली और पानी बचाइए। तो इस पूरे न्यूज़ को लेकर आप क्या कहना चाहते हैं, Harish Rawat जी के उपाय को लेकर, सुझाव को लेकर आप क्या कहना चाहते हैं, जो भी आपकी राय है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और अगर आपके पास कोई सुझाव है या उपाय है जिससे हम बिजली और पानी बचा सकते हैं तो वो भी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दें। और तब तक के लिए हमसे जुड़े रहें और देखते रहें the newswala network. धन्यवाद।